हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आउजा का नया एम्प्रिफायर के बारे में जी हाँ प्रेंज आउजा ने जो एम्प्रिफायर हाली में लॉंच किया उस एम्प्रिफायर का ओल डिटेल्स जानेंगे अज साथ ही साथ एम्प्रिफायर का प्राइस जा सब्सक्राइब तो एक मौड़ेल नम्बर जो कि है XDA-2002 एक डूल का Class D Amplifier आपको दो वाल्यूम देखने को मिलेगा चैनल A का चैनल B का आपको प्रोटेक्स सिगनल दिया गया है ट्रेम सिगनल दिया गया है और signal दिया गया है on on fault का signal भी दिया गया है इस amplifier में तो गाइस पीचे की साइट आपको input में देखने को मिलेगा एक्सेलर सौकिट और माइक सौकिट चैनल B का चैनल A का और साथ इसमें आपको low fast filter दिया गया है मतलब आपको अलग से mixture और equalizer लगाने की कोई जरूद नहीं है उसके साथ आपको देखने को मिलेगा stereo और mono करने की option भी इसमें दिया गया है ground करने की भी option इसमें दिया गया है overload का एक switch दिया गया है amplifier overload हो जाएगा तो आप दुबारा इसमें reset करके चला सकते हो आप इसमें input देना है आपको 220 volt से 240 volt तक इसमें एक thinning ची का fan भी दिया गया है जो की heat को बाहर फेगने के लिए काम में आता है दो बनाना connector दिया गया है channel A, channel B का दो speaker on socket दिया गया है channel A, channel B का जो overall इस amplifier के पीछे के side में सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा तो guys power output के बारे में हम जान लेते 8 ohms पे आपको 1300 watt per channel यह आपको output देगा और 4 ohms पे आपको 24 watt से लेके 25 watt per channel output आपको देगा amplifier का dumping factor है आपको 1000 इस amplifier में आपको frequency response देखने को मिलेगा 20 से लेके 20,000 तक और guys इस amplifier एक class D का amplifier है और class D के amplifier होने के साथ इस amplifier का weight भी जादा नहीं होगा क्योंकि 21 kg 500 gram इस amplifier का weight है जो कि बहुत ही हलका है जो कि 5000 watt amplifier आपको दूसरी आउजा का amplifier आपको 45-50 kg देखने को मिलेगा पर यह वाला amplifier में आपको 21 kg 500 gram ही देखने को मिलेगा और बात करें इस amplifier के price के बारे में तो यह amplifier आपके market में 70-80-90,000 के भीज में आपको मिलेगा तो guys वीडियो को अच्छा लगए तो वीडियो को एक like करें दीजिए और मेरे चैन पे आप नहीं आए तो please चैन को subscribe करें दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में